हे वाईटीबीएस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों YTBHARAT के क्यू एंड ए सीरीज के एक और वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए 10 सवालों के जवाब लेकर के आए हैं YTBHARAT चैनल पर। मैं नवीन दुबे आज आपको इन 10 सवालों के जवाब जो इंडिया के बहुत ही फेवरेट डेस्टिनेशन से संबंधित हैं, आपको विस्तार पूर्वक इनके जवाब देने जा रहा हूं और उम्मीद करता हूं इन सवालों के जवाब लेने के बाद आपके लिए आसान हो जाएगा इन डेस्टिनेशन पर जाकर के ट्रैवल करना। दोस्तों ये सवाल मैं छांट करके लाया हूं, एक्सट्रैक्ट करके लाया हूं। आपके लाखों सवाल जो YTBHARAT पर आते हैं उनमें से ये चुनिंदा सवाल हैं जिसमें मैं इन सवाल करने वाले लोगों के नाम भी बताऊंगा और उनके क्वेश्चंस भी आपके सामने बता करके उनका विस्तार पूर्वक जवाब आपको देने जा रहा हूं। आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में देख करके आपको इन सारे सवालों के जवाब एक एक करके देना स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, इससे पहले अगर आपने YTBHARAT को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देखिए रेड रंग का सब्सक्राइब बटन आ रहा है, जाके सबसे पहले क्लिक कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट होने से पहले जाके क्लिक करके सब्सक्राइब बटन पर बेल आइकन को दबाइए, ऑल को सेलेक्ट करिए ताकि आगे आने वाले इसी तरह के इंडिया के अलग-अलग ट्रैवल डेस्टिनेशन से संबंधित ट्रैवल की जानकारी आपको पहले से ही मिलती रहे। और अगर आप पिछले वीडियो देखना चाहते हैं तो ये देखिए YTBHARAT यूट्यूब के सर्च बटन पर जाकर के सर्च कर लें और सारे सवालों के जवाब आप प्राप्त कर लें। देर नहीं करते हैं, चलते हैं एक एक करके सारे सवालों के जवाब आपको देना स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहला सवाल है राजवंत सिंह जी का, जो हमसे पूछ रहे हैं which is the best place in India for honeymoon. दोस्तों इंडिया के अंदर अगर आप बेस्ट प्लेस फॉर हनीमून की बात करें तो वो कुछ हैं जो मैं आपको एक एक करके बताने जा रहा हूं। नंबर वन पर है आपका Andaman, Andaman के बाद Kerala, Kerala के बाद Kashmir और Kashmir के बाद हिमाचल का manali. ये ऐसे चार डेस्टिनेशन हैं जो मेरे खुद के अकॉर्डिंग, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, वहां पर हनीमून के लिए सबसे ज्यादा अच्छी फैसिलिटीज हैं, इन्वायरमेंट है, सुविधाएं हैं और आप परफेक्टली अपने हनीमून को मेमोरीज के साथ कंप्लीट करके वापस आ सकते हैं। बजट के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं या सारी जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो YTBHARAT पर जाकर के यूट्यूब पर सर्च करिए, 300 से ज्यादा वीडियो वहां पर मैं आपके लेकर के आया हूं। इंडिया के अलग-अलग हनीमून डेस्टिनेशन से संबंधित अलग-अलग सीजन्स में क्या-क्या रेट में आप पैकेज को बुक करवा सकते हैं, ऐसी सारी जानकारी आप YTBHARAT चैनल पर पाएंगे। देर ना करें, जाके सर्च कर लें। अब दूसरा सवाल ले लेते हैं, रितेश सुवालिया जी का है, पूछ रहे हैं सर मुझे पूरे हिमाचल का पैकेज चाहिए। दोस्तों अगर आप पूरे हिमाचल की बात करते हो तो हिमाचल तो बहुत बड़ा है, लेकिन मैं समझ गया हूं आप किस हिमाचल के हिस्से के बारे में बात कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूं, अगर हिमाचल घूमना चाहते हैं तो उसमें है आपका मेन तो manali है, manali के साथ कुल्लू आप घूमेंगे, कुल्लू के बाद आप जाएंगे शिमला और कुफरी, और कुफरी के बाद आप धर्मशाला और डलहौजी। ये तीन ही ऐसी लोकेशन हैं जो आपकी पूरा हिमाचल का ट्रैवल जिसमें कवर हो सकता है, क्योंकि यही है सबसे फेवरेट टूरिस्ट डेस्टिनेशन। अगर आप हनीमून के पर्पज से भी जाते हैं या आप फैमिली विजिट के पर्पज से भी जाते हैं तो इन पैकेज को बुक करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ट्रैवल कंपनी का नंबर देने जा रहा हूं। इस ट्रैवल कंपनी के नंबर पर आप कॉल करके हिमाचल के पूरे इन फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन का एक साथ पैकेज बुक करवा सकते हैं। आप फैमिली में जाना चाहें, आप हनीमून पर जाना चाहें या फ्रेंड्स के साथ जाना चाहें, सब कुछ पॉसिबल होगा। जस्ट आप क्लिक करके कॉल करिए और बात कर लीजिए। अब चलते हैं तीसरे सवाल पर। असलम खान जी का ये सवाल है, पूछ रहे हैं गुलमर्ग में स्नोफॉल मिलेगा क्या 21 से 25 के बीच में? तो दोस्तों फरवरी के अंदर अगर आप बात करें तो मैंने स्नोफॉल प्रेडिक्शन का भी एक लेटेस्ट वीडियो बनाया है, आप YTBHARAT पर जाकर के अभी चेक कर लीजिए। जस्ट मैंने उसको एक दिन पहले ही बनाया था और मैंने बताया था किस किस डेट पर स्नोफॉल पड़ने वाला है, जा करके आप उसे चेक कर लीजिए। वैसे मैं आपको बता देता हूं 23 से लेकर के 27 फेब के बीच में संभावना है सबसे ज्यादा कि गुलमर्ग में स्नोफॉल पड़ सकती है। एग्जैक्ट जानकारी देखने के लिए आप उस वीडियो को जाकर के सर्च कर लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल पर। शुभम राठी जी पूछ रहे हैं भैया स्विट्जरलैंड का पैकेज भी बता दीजिए। दोस्तों मैं आपसे हमेशा YTBHARAT पर रिक्वेस्ट करता हूं कि इंडिया में बहुत सारे स्विट्जरलैंड पहले से ही हैं। आपका डलहौजी है, आपका कसौनी है, ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं जो इंडिया में स्विट्जरलैंड के नाम से भी फेमस हैं। अभी इंडिया से बाहर मत जाइए, पहले इंडिया को एक्सप्लोर कर लीजिए और इंडिया को एक्सप्लोर एक बार कर लेंगे तो हमेशा के लिए भूल जाएंगे इंडिया से बाहर जाने के बारे में, क्योंकि यहाँ पर एक से एक ट्रैवल डेस्टिनेशन है। स्विट्जरलैंड से कई गुना कम दामों में यहाँ पर आप पूरी तरह से घूम सकते हैं। और स्विट्जरलैंड की अगर आप बात करें तो ट्रैवल कंपनी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर जाकर के कॉल करके आप स्विट्जरलैंड का पैकेज बुक करवा सकते हैं अगर चाहते हैं तो। मैं तो सलाह नहीं दूंगा। अब चलते हैं नेक्स्ट। नईम उल्ला जी का सवाल है, hello bro, can we get snow in July 2021 in Gulmarg और any other location in Kashmir? तो दोस्त मैं आपको बता देता हूं कि Kashmir के किसी भी लोकेशन पर अगर आप बात करें तो वो मार्च के लगभग हाफ टर्म तक स्नोफॉल की संभावना होती है। और अगर आप जुलाई की बात कर रहे हैं तो Kashmir में क्या, पूरी इंडिया में कहीं भी आपको स्नोफॉल नहीं मिलेगी। बरसात के दिन होते हैं, हो सकता है कि बारिश के साथ कुछ कुछ आपको थोड़ी बहुत स्नो मिल जाए, लेकिन उसे स्नो नहीं कहते, वो स्नोफॉल के अंदर कभी नहीं गिनी जाती है।
वो टेम्परेचर डिप होने से बस हल्की सी शावर होती है जो स्नो फॉर्म में आपको दिखती है, तो स्नो नहीं मिलेगी। केवल मार्च के मिड में आपको स्नोफॉल मिल सकती है किसी डेट पर Kashmir के अलग अलग स्थानों पर, लेकिन आपको जुलाई में गुलमर्ग के अंदर ना ही स्नोफॉल मिलने वाली है। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं हेमंत शरोदे जी का। सर बस आपसे इतना जानना चाहता हूं कि आप जितने भी टूर एंड ट्रैवल वालों का पैकेज बताते हैं वो सब वेरीफाइड होते हैं कि नहीं होते हैं? दोस्त YTBHARAT पर जितने भी ट्रैवल एजेंट को मैं बता रहा हूं, वैसे तो बहुत ही लिमिटेड हैं, लेकिन जिनको भी मैं आपको बता रहा हूं मैं उनसे खुद पर्सनली ट्रैवल करता हूं उनके थ्रू, और एक साल से नहीं कई सालों से मैं YTBHARAT पर आपके लिए वीडियोस लेकर के आता हूं, इन ट्रैवल कंपनीज के थ्रू ट्रैवल बुक करवाता हूं, जाता हूं, एक्सप्लोर करता हूं। इनकी सर्विसेज बहुत सालों से वेरीफाइड चेक्ड है मेरे द्वारा और आप एश्योरेंस के साथ जा सकते हैं। कोई भी आपको एडवांस पेमेंट करनी है तो आप कर सकते हैं, ट्रस्टेबल है, बिना हिचक के आप पूरी तरह से अपने ट्रैवल को यादगारों के साथ कंप्लीट करके आ सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल ले लेते हैं। Piyush Patide, is it worth to go Manali after twentieth March? क्या 20 मार्च के बाद manali जाना सही रहेगा? इनका मेन सवाल ये है। तो मैं आपको दोस्तों बता देता हूं कि manali में अगर आप 20 मार्च के बाद जाते हैं तो स्नोफॉल आपको लाइव मिलने की संभावना तो लगभग 0% है कि आपको मिले। सोलांग वैली है, वहां पर आपको स्नोफॉल पड़ी हुई मिल जाएगी। वहां पर जाकर के आप अलग अलग स्नो एडवेंचर एक्टिविटीज़ का लाभ उठा सकते हैं और जाकर के अपने फैमिली, फ्रेंड्स या कपल जितने भी लोग हैं वहां पर जाकर के एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों इसमें एक चीज़ है, अगर किसी का नाम गलत प्रोनाउंस हो जाए तो आप उसको फील मत करिएगा, क्योंकि ये जस्ट मैंने कॉपी करके आपको बता रहा हूं। वेद प्रकाश सिंह जी का सवाल है, जम्मू टू श्रीनगर कैसे जाएं सर? दोस्तों जम्मू की अगर आप बात करते हैं तो मैं समझ जाता हूं, या तो आप वैष्णो देवी होकर के आ रहे हैं या आप जम्मू रेलवे स्टेशन पे उतर रहे हैं तो आप बात कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप जम्मू से श्रीनगर जाना चाहते हैं तो जम्मू रेलवे स्टेशन के पास बस स्टैंड है, वहां से आप श्रीनगर के लिए डायरेक्ट बस बुक कर सकते हैं, या आप टैक्सी से जाना चाहें तो खर्च ज़्यादा लगेगा, आप टैक्सी भी बुक करवा करके आराम से ट्रैवल कर सकते हैं श्रीनगर के लिए, कोई भी इशू नहीं होगा। अब चलते हैं अगला सवाल ले लेते हैं। टॉर्क प्रिंस जी पूछ रहे हैं, सर अगर रोहतांग पास भी जाना हो तो? दोस्तों रोहतांग पास के बारे में बहुत सारे सवाल अभी जस्ट कुछ देर पहले चैनल पर आया है मेरे 10 मिनट पहले कि क्या रोहतांग पास अगर हमें जाना है मार्च के अंदर तो कैसे जाएं। तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, रोहतांग पास मार्च में जाना तो पॉसिबल ही नहीं है।
मई में लगभग मिड के अंदर रोहतांग पास खुलने की संभावना होती है। वो भी तब होती है जब गवर्नमेंट रोड को पूरा क्लियर कर देती है, क्योंकि रोहतांग पास के रास्ते में जो स्नोफॉल होती है ना, वो कम से कम 15-20 फीट 9 फीट की स्नोफॉल होती है और जिसे काट करके पूरी तरह से रोड बनाए जाते हैं और तब आप वहां पर जा सकते हैं। और अगर आप बात कर रहे हैं कि रोहतांग पास कैसे जाएं मई के मिड के बाद, तो रोहतांग पास जाने के लिए अब स्पेशल परमिट लेना पड़ता है जो manali से ही बनता है। परमिट बना करके आपको रोहतांग पास जाना पड़ता है। और पहले तो रोहतांग पास जाना बहुत ही आसान था, लेकिन गवर्नमेंट ने जब देखा कि रोहतांग पास बहुत सारे लोग जाने वाले हैं और इन्वायरमेंट लगातार पॉल्यूटेड हो रहा है, तो वहाँ की गवर्नमेंट ने वहाँ पर परमिट लगाना स्टार्ट कर दिया और उसकी वजह से रोहतांग पास के लिए कॉस्ट भी काफ़ी इंक्रीज हो गई। और अब किसी भी टूर पैकेज के अंदर रोहतांग पास अगर ऐड किया जाता है तो उसकी एक्स्ट्रा कॉस्ट आपसे ली जाती है। तो रोहतांग पास आप जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। अगर आप पैकेज लेकर के जा रहे हैं तो ट्रैवल कंपनी से पहले ही पूछ लीजिए कि आपकी ट्रैवल की जो कॉस्ट है रोहतांग की वो इंक्लूडेड है या कुछ एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। ये सब सवालों के जवाब आप लेकर के ही जाएं। और पर्सनली आप जाना चाहते हैं तो manali के मॉल रोड पर जा कर के किसी भी ऐसे ट्रैवल कंपनी के शॉप पर जाइए, वहां से पूछ लीजिए या साइबर कैफ़े में कि परमिट बनवाना है कहां से बनेगा, वो आपको सारी जानकारी दे देंगे। वहां से जाके परमिट बनवाइए और अगर उसके बाद जाएंगे तो आप आराम से जा सकते हैं परमिट ले करके। दसवां सवाल और लास्ट सवाल आज YTBHARAT के इस वीडियो में शैलेंद्र तिवारी जी का सवाल है, सर हम जून 2021 में manali के लिए प्लान कर रहे हैं as a honeymoon package, so please suggest me how get all information such as a fare, how many days stay, stay point etcetera. तो तिवारी जी मैं आपको बताता हूं कि YTBHARAT पर लगभग 50 से ज़्यादा वीडियो हैं जो हिमाचल के अलग-अलग ट्रैवल डेस्टिनेशन के हनीमून पैकेज के बारे में आपको डिटेल्ड में जानकारी देते हैं, वो भी सीजन वाइज आपको देते हैं। जैसे समर का भी हमने पैकेज निकाल दिया है हनीमून, उसको जा करके आप चेक करिए और अगर बुक करवाना चाहते हैं तो बुक करवा सकते हैं। बस आपको एक ही काम करना है, YouTube के सर्च बटन पे जाइए, YTBHARAT without space type करके वहां पर आप सर्च करिए, आपको सारे वीडियोस रेगुलर बेसिस पर अपडेटेड मिल जाएंगे। और अगर पैकेज को और अच्छी तरह से बात करके बुक कराना चाहते हैं ट्रैवल कंपनी के थ्रू, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ट्रैवल कंपनी का नंबर आपको दे रहा हूं, जाकर के आप कॉल करिए और कॉल करके इस पैकेज से संबंधित सारी जानकारी को ले लीजिए। तो दोस्तों 10 सवाल पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको आपके ज़्यादा सवालों के जवाब मिल गए होंगे। फिर भी सवाल तो कभी ख़त्म नहीं हो सकते, और भी कोई भी सवाल के जवाब आपको चाहिए हो तो इसी वीडियो पर सेमेंट comment करिए और 24 घंटे के अंदर मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, जैसे हमेशा से करता हुआ आया हूं। इसके साथ साथ मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहता हूं कि आप YTBHARAT पर बहुत ज़्यादा प्यार बरसा रहे हैं। ना केवल इंडिया से, आज YTBHARAT लगभग दुनिया के 50 से ज़्यादा देशों में देखा जा रहा है और सबसे ज़्यादा इंडिया के बाद सऊदी अरबिया और यूएसए में देखा जाता है YTBHARAT channel. तो आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से YTBHARAT पर प्यार बरसाते रहें। तुरंत इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इससे ज़्यादा से ज़्यादा आप जानकारियां हासिल कर सकते हैं अपने अगले टूरिस्ट डेस्टिनेशन के बारे में। मिलते हैं इसी तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।